आज हम बात करने वाले हैं bullish kicker and bearish kicker की। ये जो आपको दिख रहा है chart pattern, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आज के वीडियो के अंदर, क्योंकि ये जब भी चार्ट के अंदर बनता है तो इसे बेरिश और Bullish कहा जाता है। ये बहुत ही स्थिर और ताकतवर chart pattern में आता है। तो आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं, तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे Bullish kicker की। ये जब भी चार्ट में बनता है तो ये कहाँ पे बनता है, जैसे इस प्रकार से आपको चार्ट दिखता है, ठीक है। तो ये हमेशा से बॉटम में बनने वाला है, ठीक है। जब भी ये चार्ट बॉटम में बनता है, ये जब दो कैंडल्स, इनका आकार छोटा या फिर बड़ा भी हो सकता है, इनकी जो विक होती है ये हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती, ये बहुत सारे इसके रीजंस भी होते हैं। तो जब भी ये जब chart pattern बॉटम के अंदर बनता है चार्ट के अंदर, तो यहाँ पर जो ट्रेंड होता है, जैसे चार्ट नीचे आ रहा है तो वो ऊपर की ओर हो जाएगा, मतलब ये रिवर्सल कहलाए जाते हैं, ठीक है। तो ये इस चार्ट को रिवर्स कर देते हैं, ये ऐसी इनकी कुछ विशेषताएं होती हैं। तो मानते हैं कि ये जो कैंडल है ये यहाँ से ओपन होती है, इसके बाद ये नीचे आती है और इसके बाद जब अगले वाली जो कैंडल बनती है वो गैप अप ओपन होती है और ऊपर जाकर ओपन होती है, इसके बाद ये ऊपर की ओर चली जाती है। तो इस प्रकार से इसके अंदर ये गैप यहाँ पर पाया जाता है, तो इसलिए इसे Bullish kicker कहा जाता है, ठीक है। तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं यहाँ पर bearish kicker की। ये जब भी चार्ट के अंदर बनती है तो ऐसे ऐसे आप देखेंगे कि चार्ट बनता है, तो ठीक है। तो यहाँ पर ये टॉप पर बनेगी, ठीक है। और टॉप पर बनने के बाद ये जब चार्ट ऊपर की ओर जाता है तो उसको नीचे की ओर वापस मोड़ देती है, तो यानी ये रिवर्सल भी होती है, मतलब यही माना जाता है इसको कि ये रिवर्सल होती है, ये चार्ट का जो ट्रेंड चला है इसको रिवर्स कर देती है और ये हमेशा टॉप पर बनती है। तो मानते हैं कि ये जब भी ये जो होता है चार्ट, ये ऐसे ऐसे बनता है, ठीक है, और ये जब ऊपर जाता है तो ये ऊपर जो जब भी बनती है तो ये इस चार्ट को रिवर्स कर देती है। तो यहाँ पर हम इस ग्रीन कैंडल की बात करते हैं, ये ये, ये यहाँ से ओपन होती है, इसके बाद जो बायर होते हैं इस चार्ट को ऊपर की ओर लेके जाते हैं और यहाँ पर इस कैंडल को क्लोज कर देते हैं। इसके बाद जो, जो सेलर्स होते हैं वो क्या करते हैं कि इस चार्ट जो आगे, आगे वाली जो कैंडल बनती है उसको नीचे की ओर ओपन कराते हैं। तो ये कैंडल यहाँ से ओपन होती है, इसके बीच में काफ़ी यहाँ पर आपको गैप देखने को मिलेगा, तो इसलिए ये जो कैंडल होती है आगे वाली वो नीचे ओपन होती है और उसके बाद नीचे ही जाके ये क्लोज हो जाती है। तो इस प्रकार से ये जो bearish kicker है, कैंडल है ये, और ये chart pattern है, इस प्रकार से ये मार्केट के अंदर बनता है और चार्ट को ऊपर की ओर जो चार्ट जाता है उसको रिवर्सल करने में ये कामयाब रहता है। तो अब इनके हम एग्जाम्पल्स की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले एग्जाम्पल लिया है H D F C bank से, ठीक है। ये यहाँ पर आप देखेंगे कि चार्ट ये ऊपर आता है, फिर ये नीचे जाता है, फिर ऊपर नीचे, और यहाँ से ये चार्ट रिवर्स हो जाता है। तो ये एक यहाँ पर आप देखेंगे ये जो कैंडल है, ठीक है, ये चार्ट को नीचे की ओर लेके जा रही है। इसके बाद आगे वाली जो कैंडल है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, ये जब कैंडल बनती है यहाँ से ओपन होती है, उसके बाद ये नीचे जाती है और आगे वाली जो कैंडल है वो गैप अप ओपन होती है और ये यहाँ पर चार्ट को ऊपर की ओर लेके जाती है और जो चार्ट होता है वो ऊपर की ओर निकल जाता है। इसके बाद हम बात कर लेंगे यहाँ पर bearish kicker की, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बाद हम यहाँ देखते हैं तो यहाँ पर हमें पता चलता है कि ये चार्ट इस प्रकार से आता रहता है। उसके बाद यहाँ पर से ये जब भी यहाँ पर ये जो कैंडल बनती है दो, इसके बाद चार्ट नीचे की ओर यहाँ पर आ जाता है। तो यहाँ पर यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि ये जो कैंडल है, ठीक है, ये चार्ट को ऊपर की ओर लेके जा रही थी, लेकिन इसके बाद जो आगे वाली जो कैंडल है वो यहाँ पर गैप डाउन ओपन होती है और इसके बाद ये चार्ट है वो धीरे धीरे नीचे की ओर चला जाता है। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट कर देना, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।